दोस्तों, इस तरीके की लर्निंग अगर आपको चाहिए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका देखिएगा लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। लर्निंग एंड अर्निंग के कॉन्सेप्ट पे अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो एक बड़ा देखिएगा टर्न अराउंड आया है। अगर आप देखेंगे तो बड़ा टर्न अराउंड आया है कहाँ पे, यूएस मार्केट में और डॉलर इंडेक्स में। मैं ऐसे पाँच आउटकम आपको बताऊंगा जिसके कारण देखिएगा मार्केट कहीं पे भी खुले आपको सेल ऑन राइज की स्ट्रैटेजी पे वर्क करना है। क्यों करना है? इससे आप तुरंत स्कैल्प आ जाएंगे। फर्स्ट थिंग, Nifty हर्डल पे खड़ा हुआ है। सेकेंड थिंग, थर्ड वन देखिएगा मार्केट अभी भी अपने डायरेक्शन को पूरी तरीके से क्लियर नहीं कर रहा है और कल फ्राइडे है, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट टास्क है। तो आपको पता है डॉलर में कस के गिरावट हुई थी, आपने देखा डॉलर बहुत तेजी से गिरा। जैसे ही सीपीआई इन्फ्लेशन का डेटा अमेरिका का आया, धड़ाम से देखिएगा डॉलर नीचे चला गया। लेकिन आज बिल पास हो चुका है। आज अगर आप देखेंगे तो पूरी तरीके से अगर आप सीनेट में देखेंगे जाके तो वहां पे बिल पास हो चुका है और स्पेंडिंग बिल पास हुआ है। और आपको पता है अब बाइडन सरकार के पास फिर से पैसा आ गया है। जितना पैसा आएगा वो फ्यूल अप कहाँ करेंगे, स्पेंडिंग कहाँ के करेंगे, यूएस इकॉनमी में। जब यूएस इकॉनमी में वो स्पेंडिंग और फ्यूल अप करेंगे तो it means आपको पता है डॉलर में फिर से तेजी देखने को मिलेगी। तो डॉलर की ये जो रिकवरी है ये अगर 105 तक पहुंचती है, जो कि कोई बड़ी बात नहीं होगी, तो भी मार्केट इसको पूरी तरीके से फैक्टर इन करेगा। तो ये कल का पहला sell on rise strategy reason है, ये आपको याद रखना है। जितना डॉलर ऊपर जा रहा है उतना मार्केट को ऊपर सस्टेन करने में डिफिकल्टी होगी। अब बात करेंगे दूसरे बड़े इवेंट की, तो Reliance Industry is not supporting in the UK London. Reliance Industry GDR जो है वो पूरी तरीके से सस्टेन नहीं कर पा रहा है जिस लेवल पे वो ओपन हुआ था। अब आपको पता है इसका बिग रीजन, सारी जितनी भी ऑयल कंपनीज हैं, अगर आप देखेंगे जितनी भी ऑयल कंपनीज हैं उनके प्रॉफिट, एबनॉर्मल प्रॉफिट तो अचानक से कम हो गए। आपने देखा कि ये जो पूरा क्रूड ऑयल था वो 95 से आ चुका है 76 पे। तो ऐसे में ये जो पर्टिकुलर एबनॉर्मल प्रॉफिट थे ये तो कम हो गए, लेकिन टैक्सेस उसके कंपैरिजन में बहुत अभी भी देखिएगा नॉमिनल कमी आई है टैक्सेस में। तो ये जो विनफॉल टैक्स है ये रिलायंस इंडस्ट्री को और पूरे ऑयल एंड गैस मार्केट को प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है Nifty 50 में, आप जैसा कि देख सकते हो। तो इसलिए Nifty 50 को ऊपर के लेवल पे सस्टेन करना डिफिकल्ट होगा because of crude oil prices. Crude oil जितना गिरेगा रिलायंस के लिए बिल्कुल अच्छी बात नहीं है, और रिलायंस अगर अच्छी बात नहीं है तो आपको पता है फिर Nifty के लिए तो कहीं से अच्छी बात नहीं है। HDFC बैंक के पास ऐसा कोई भी पर्टिकुलर देखिएगा नॉलेज नहीं है इस समय, या फिर कोई भी ऐसी न्यूज़ नहीं है जिससे वो फ्यूल अप हो सके, तो इसमें भी कल आपको नरमी देखने को मिलेगी HDFC बैंक में। तो ये थर्ड रीज़न होगा। फोर्थ रीज़न मैं आपको दिखाता हूं कि जो यूएस का डाउ फ्यूचर है उसमें देखिएगा ऊपर के लेवल से काफ़ी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग आई है, टेक में भी प्रॉफिट बुकिंग आई है। और सबसे बड़ी बात यह है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि यहाँ पे हैंगसेंग अगर आप देखेंगे तो इसमें 470 पॉइंट की गिरावट है। ये एशियन ही मार्केट का है। हैंगसेंग और निके आपके मार्केट को बहुत कुछ देखिएगा फैक्टर्स देते हैं जिसके बेसिस पे हमारे मार्केट भी रिएक्ट करते हैं। तो हैंगसेंग में अगर आप देखेंगे तो ढाई परसेंट का GAP DOWN देखने को मिल रहा है। कितना? ढाई परसेंट का GAP DOWN देखने को मिल रहा है। तो ये कहीं ना कहीं कोई ना कोई इस समय देखिएगा ग्लोबल आउटलुक में कहीं ना कोई पेन चल रहा है, जिसके कारण ये देखिएगा सारे एशियन मार्केट और डाउ फ्यूचर्स रेड हो गए। तो ये भी एक कल रीजन है मार्केट के निगेटिव या देखिएगा सेल ऑन राइज स्ट्रैटेजी पे वर्क करने का। फिर अगर आप आगे बढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं गैप बड़ा है, ये गैप बड़ा है, यहाँ पे सस्टेन तो हुआ है लेकिन ये गैप बड़ा है। अगर मार्केट यहाँ से कहीं से भी 19,740 के नीचे जाता है तो 680 के लेवल कल आपको देखने को मिल सकते हैं, जिस पे आपको फोकस करना है। ऊपर तो तुरंत अगर कहीं पर भी देखिएगा 19,800 या 820 के आसपास मार्केट मिल जाए तो आराम से आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी, आराम से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी, तब आप इन पर्टिकुलर लेवल के लिए वर्क करिएगा। तो ये हो गई कल की स्ट्रैटेजी Nifty की। Nifty बैंक की बात करेंगे तो जैसे ही 44,000 का लेवल टूटेगा तो वैसे ही आपको देखिएगा 438880 के लेवल देख सकते हैं नीचे को। ऊपर देखिएगा 44,280 के लेवल पे आराम से आपको सेलिंग प्रेशर आते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये पर्टिकुलर लेवल और ये स्ट्रैटेजी कल याद रखिएगा, ये बिगिनिंग में ही काम करेगी क्योंकि कल फ्राइडे है, आपको भी पता है। मोस्ट ऑफ द लोग देखिएगा जो कह रहे हैं, मोस्ट ऑफ द पीपल क्या करते हैं, फ्राइडे को थोड़ा हल्की ट्रेडिंग करते हैं, जिसके कारण से भी प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है। तो फोकस करिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.